हेलो एबरिवान वेलकम बेक टू माई चैनल कैसे हो आप सभी आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं भी ठीक हूँ गुड मॉर्निंग टू आल अफ यू मैंने कर दी है अपने वीडियो की सुरूबात एक नए दिन के साथ और उमेद करूँ कि आपको मेरा वीडियो तो अर्ली मॉर्निंग का टाइम है यहाँ पर हमारी गुडिया रानी हो रही है तैयार वो जा रही है इसकूल तो मैं उसकी चोटी बनाने के लिए यहाँ पर आई थी वैसे वो बना लेती है ऐसा नहीं है कि मैं ही डेली बनाओ पर कभी-कभी उसका मन होता है कि ममा आप बन पर आदा दो तो मैं नका चलो मैं बना देती हूँ तो अभी मैं अंदर आयी थी उसकी चोटी बनाने के लिए और वो आघे से अपनी चोटी कर रहे थी बनाते हैं चोटी चोटी कुछ इस तरह से वो मुझसे नहीं बनाई जाती है लेकिन आप पीछे से मैं एक चोटी-दो जोटी वो मैं कर देती हूं तो अभी इसको करानी है आज दो जोटे इसके ना बाल बहुत गिर रहे हैं पता नहीं क्या प्रब्लम है क्या नहीं है मैं भी परेशान हूं इसके बालों को देख करके कि पता नहीं क्या हो गया है बहुत बाल गिरते हैं इसके पता नहीं इस मौस समय तो लगभक संद रिते ही घरतैं तो अब ही यहां पर मैं उसके वह cay AH जो भी हैं वह मैं दे रही थी और वह बोल ही कि ममां यहां पर ऐसे लगा दो लेकिन मुझसे सही नहीं लगें जासे की बालों जैसे hair style बनाना है कुछ करना उससे वो नहीं आता है मैंने हमेशा से simple ऐसे ही बस चोटी बनाई है या जैसे अब यह जूड़ा बना रखा है इतना इस तरह से कुछ बंदा नहीं अभी यहाँ पर अनुश्का के पापजी भी आ गए है क्योंकि वो भी नहा करके आए है वो भी कपड़े बगेरा पहनेंगे बाल कंगी करेंगे वो भी यहाँ पर तो मैंने इसलिए वहाँ पर वीडियो को बंद कर दिया था क्योंकि ना म वो अपना बाल वगएरा कंगी करने लगे और कपड़े वगएरा पहने उन्होंने यही काम किया और फिर वो तो दोनों चले गए हैं मैंने उनके लिए न क्या बोलते हैं उनके लिए चाय वगएरा नास्ता वगएरा जो भी मुझे देना था वो उनको दिया और उसके करना है ऑख से गर बच्चा स्कील हे जारहे हैं कि यह करना दो ऑप आज और कासरों को जाते Skillshare को इसलिए तो अभी आज वो चली गई है इसकुल गई है वो तो अभी ना काम भी पूरा रूटीन में ही चलेगा अभी यहां पर मैं मक्षन निकाल रही थी क्योंकि मैंने मठा ना चलाने के लिए लगा दिया था लगाया था तो मैंने इस वज़ा से था कि अनुश्का के पाप बंद करना पड़ता है क्योंकि इस तरह से चलाते रहेंगे तो फिर बेकार हो जाएगी तो मैंने फिर इसको बंद कर दिया वीच में और फिर दुवारा से चलाया है तो इस तरह से ही कुछ हूं कि आभी हां पर मैंने इसमें मठा को में च्छान रही हूं क्योंकि मैं हमेश यहां पर मैंने वह ठीवालहरे यहां पड़ुमें पश्मोंक के लिए इसको डाल देती हूं कोई भी चीज हमारी के बची हुई हो मैं उसी में ठीव मैंने वह पिले लिए हैं और यहां पर इसको चान करके और बोटल में बहुत दूँगी अब nights तो इस लोती में चान रही क्योंकि जब तक अब मैं पतीली से ही ऐसे इसमें डालू तो फिर वो छन नहीं पाएगी क्योंकि बोटल कम हो इतना बड़ा तो होता नहीं है कि उससे छनी हुई ना छलनी से मैं छानू और वो उसके अंदर चली जाए तो पहले इसको किसी ना किसी में छानना पड़ेगा उस जैसे कि मैं और अनुश्का पियाएंगे तो वो मैं इसी लोटे में रख लूँगा यह हमारे लिए काफी रहेगी और इसमेंसे बच भी जाएगी हम तीनों के लिए इस लोटे में काफी रहती है इसे कि हम रायता बगरा बनाते हैं इसमें बना लेती हूं और वही हमारे से ही मैं लूँगी जरूर जैसे चाय को सब खाने के साथ लेकिन मैं जादा नहीं बहुत छोटी सी एक किलसी आए उसी में लेती हूं कि मुझसे ना बहुत जादा नहीं पी जाती है और उसका कि पापजी कुछ फ्रूट्स लेकर आये थे इसमें कि यह एपल है और बनाना ह बढ़िया है क्योंकि जादा ही जो पके हुए ले आते हैं फिर वह बहुत जल्दी से खराब हो जाते हैं और इतने जल्दी खाए तो जाते नहीं है लेकिन अब की बार हमश्का के पापजी वैसे वह सही ही लाते हैं ऐसा नहीं है कभी हो जाए वह एक अलग बात है यहां प तो अभी इसको इस वाले डब्य में रख लूँगे और यह दूद आ गया है तो दूद को भी मैं इसमें छान लूँगी भगोने में और इसको वॉयल करने के लिए रख दूँगी तो छान के तो मैं जो चाय हो या दूद हो दोनों चीज़ों को ही रखती हूं उससे ना के ही रखती हूं तो अभी मैं आ गई हूं वाश्रूम में और यहां पर डालूँगी मैं पानी मशीन में क्योंकि मुझे लगाने हैं कपड़े दूदने के लिए तो मैंने मशीन अंदर ही कर ली है और ज्यादा तर अभी न कुछ दिनों से मैं मशीन को अंदर ही ले जाकर क लगाती हूं तो अभी इसमें सरब अगेरा भी डाल दूँगी और फिर मैं इसमें चावी बर दूँगी यह दूलते रहेंगे कपड़े तो मैंने सुचा कि इसको लगा देते हैं वाकी का काम करते रहेंगे क्योंकि साथ के साथ कपड़े भी दूल जाएंगे फिर मैं इनक मशीन में पानी बरके खड़ाई रहेगा तो इसलिए मैं अभी नहीं डालूंगी और जो ये किचिन के कपड़े हैं पहले इनको धुल लेती हूं यहाँ पर इनको तो मैं लग से ही धुलती हूं किचिन के कपड़े जो होते हैं उसे ना उसमें नहीं डालती हूं मशीन में तो इसलिए मैंने इनको यहाँ पर धुलना सुरू कर दिया है अब भी इनको धुलूंगी और साथ की साथ मैं इनको धुल करके सुखा भी दूंगी यह बाल टीती जो हमारी किचिन की है मैंने सोचा कि चलो इसको भी माझ लेते हैं साफ कर लेते हैं क्योंकि यह भी थोड़ी सी ग पड़े हैं उनको दो तिन बार अच्छे से साफ करूंगी और फिर मैं उसको न मसीन में डाल दूंगी सुखाने के लिए क्योंकि वो न सूख जाएंगे तो जल्द सी सूख जाएंगे अगर मैं ऐसे भाहर डालूंगी तो वह बरसात का सा मौसम है कभी भी बाद ला करके ब जमीन को बाहर डाल दूंगी तो अभी यहां पर यही काम कर रही थी मैं और वो कपड़े वगयरा मैंने धुल करके सुखा दिये हैं जो किचिन के थे अभी मैं आ गई हूं इधर और यहां पर आने के बार मैं यह श्टूल वगयरा यह बाहर रखोंगी क्योंकि वहां पर य जाए तो इस टूल पर वह से रखना प्रतर इस टूल पर रखने के बाद भी ना वह बिल्कुल सही ही आती है ऐसा नहीं है कि कुछ उसमें फालतु दोरी बच जाती है इतनी ही आती है तो अभी मैं फिर इधर आ गई हूं और सोचा कि चलो जब इधर आ ही गए हैं तो क्यों कि धुलना तो मैंने इसलिए बंद कर रखा है कि वैसे ही बरसात काफी हो रही है दीवार वगेरा वैसे ही पूरी भीगी पड़ी है तो मैं पानी फिर क्यों ही फैला हूं तो इसलिए मैंने नहीं डाला है और अभी फिर मैं यहां पर लगने लगी हूं जाड़ू और अभी देखिए फर्स भी न सीला सीला सा हो रहा है कहीं कहीं पर क्योंकि अभी बरसात कल तो नहीं हुई थी लेकिन लगातार हुई है तो जिसकी वाइसे पूरा भीग सा गया है तो अभी तो नहीं हुई है और अभी सूखा नहीं है पर कहीं कहीं से गेला रह गया है सूख जाएगा अगर अच्छी खासी धूप निकली तो अभी तो ऐसी धूप नहीं है अभी देखते हैं कि पूरे दिन में किस तरह की धूप रहती है तेज वाली धूप रहेगी न तो यह जो सीलन वगएरा जो भी आ रही है न सब सूप जाएंगी और अभी हैंपर मैं देख रही थी कोई जाला वगेरा तो नहीं है क्योंकि दो तीन दिन मैं इधर बिल्कुल भी नहीं आ पाई दी जब बरसात हुई है ना क्योंकि गेट भी ना इतना ज़्यादा वह हो गया था भीग करके जैसे फूल जाता है ना तो वह बहुत मुश्किल से खुलता था फिर मैंने सोचा कि इसके दिन बाद लगवग मैं यहाँ पर आई हूँ जादा भी हो सकते हैं पांच भी हो सकते हैं तो जब देखा है पर आज कल और आज हलकी हलकी सी धूप निकली थी ना तो वो गेट ना सोग गया था तो वो इतना परेशान नहीं कर रहा था जितना की पहले कर रहा था कि बहुत की बहुत ही जादा तो फैन चला लिया है और साथ की साथ मैं लगाने लगी हूँ यहाँ पर पोचा इस रूम में लगा दूँगे और यहाँ पर ना मैंने कुछ कपड़े रख रखे हैं जिन पर मुझे प्रेश करनी है और वो मैंने कल साम के टाइम में रखे थे और अब देखते हैं कि कब होती है ऐसे कोशिस मेरी यह है कि मैं चल्दी से काम खतम करके और इन कपड़ों पर प्रेस वगएरा कर लूँ तो अभी यहाँ पर मैंने लगा दिया है पोचा मेज वगएरा हटा करके मेज को ठाना पड़ता है उसके नीचे से जो भी हो जो चीज उठा स जो वफा है और जो हमारा बैड है उसके नीचे ना अराम से जहाड़ू पोचा चला जाता है लेकिन मेज को जब तक नहीं उठाएंगे जब तक उसके नीचे नहीं जाएगा तो इसलिए अभी मैं यहाँ पर आ गई हूँ और मुझे करनी है थोड़ी सी प्रेस मैं यह वाल पर प्रेस फिर इसको ही पहनते हैं तो अभी हाँ पर प्रेस करने लगी हूँ मैं और मौसम थोड़ा सा खुला हुआ है लेकिन कभी कभी बादल आ जाते हैं तो कभी भी बरसात हो सकती है ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल ही मौसम साफ हो गया है बरसात हो सकती है लेकिन हाँ थोड़ा सा धूपने के लिए आज अब देखते हैं कितनी देर तक निकलती है बिल्कुल भी पता नहीं है कि कब बादल आ जाएं और गोलने लएं कि सब चीजें अंदर करो मैं आ गया हूँ क्योंकि ना होता है कोई भी चीज हम सुखाने के लिए अगर रखें तो हमें रहता है कि जल्दी से ना उसको अंदर रख लें कहीं बरसात ना सुरू हो जाए तो इसलिए अभी हाँ पर प्रेस कर रही हूं थोड़े बस एक सूट पर ही करूंगी फिर भी ना थोड़ा सा टाइम तो लग ही जाता है और वाकी का बाद में मैं अनुश्का कि पापाजी करती हूं ऐसा नहीं है कभी मुझे बहुत जादा जल्दी है बिजी हूं नहीं टाइम मिला तो पहन लेती हूं वाकी ना अगर इन पर प्रेस करके पहने जाए ना यह जो कपड़े होते हैं कोटन के तो ज्यादा सही रहता है अभी इस डुपट्टे पर भी कर लेती हूं व पूरे ही अपने सूट पर रुपट्टे पर सभी पर अच्छे से मैंने वह कर ली थी प्रेस और उसको गैस को बहुत से लोग कर दिया था तो अभी यहां पर यह मेरा प्रेस वाला काम तो हो गया है खतम यह मैंने रख दिया है बोर्ट को हटा दूंगी और फिर मैं चाहू दुलने थे जो कि अभी आप देख सकते हुँ दुले हैं पश पानी में निकालने हैं व्हां की धुलायी पूरणफी हो गई है तो मैंने पहले मं था कि मैं एक आज धुल लेतीं एक कर लेकल एक उस से अगले दिन क्योंकि तीन खेस हैं तीनों के तो फिर मेरा मुं वाकी कि नहीं आज ही धुल लेते हैं कुνकि ज़्यादा बजन तो मैं एक साथ मशीन में नहीं डालूंगी क्योंकि हमारी मशीन अभी बीच में थोड़ा सा प्रोबलम कर गई थी और भईयाा ने बताया था कि ज़्यादा कप्रेस में एक साथ नहीं डालना तो मैंने सोचा कि चलो मैं एक साथ नहीं डालूँगी दीरे-दीरे करके न धुलूँगी तो इसलिए मैंने खेस भी न अलग-अलग करके धुले हैं एक साथ नहीं धुले हैं क्योंकि फिर वही रहता है कि कहीं मशीन खराब न हो जाए थोड़ा सा रहता तो है ही और फिर सब्सक्राम से थ स्कल्सी को बती है साथ अब यहां पर क्योंकि न कुछ चीजा तो ऐसी होती है कि बिल्कुल भी सही हो काम चलता ही नहीं अब मशीन भी कुछ ऐसी ही हो गई है क्योंकि मशीन के बिना बिना आप काम नहीं चलता है मशीन की विज़ुरत पड़ती ही है अब यहां पर धर आ गई हुं मैं कपड़े सुखाने के लिए काम पूरा खतम हो गया था और में नहाली थी मशीन भी मैंने साफ कर दिया साफ करक तो खेस जो दुलेते ना उनको यहां पनो सुका रही हूं और हवा भी चल रही है तो मुझे ना इन में लगानी पड़ेगी चीमटी क्योंकि हवा चल रही है अगर हवा ऐसे ही चलती रही तो यह है कि खेस नीचे गिर जाएंगे काई वगयरा थोड़ी बहुत छत पर हो ही रखी है बरसात की जाएसे फिर वो पूरी ना वह जाएगी क्या वोलते हैं इसी पर लग जाएगी तो इसलिए इन में मैं लगा लगी चींटी जिससे कि ना यह वो हो जाएं गिरेना देखें हवा कितनी तेज चल रही है यह तो गिरा देगी पहले सुचा था कि दीवा पर डाल दूं फिर मन नहीं माना मने का नहीं चलो मैं उधरी डालती है एक खेस में उधर की रसी पर डाल दूंगी और यह ना वह हो सब्सक्रावी रहता है रहीं वह आ करके कपड़ें फार दें अभी वीडियो का एंड करूंगी मिलें कल आप से एक अच्छे सी वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 एंडिक के एंड़